Study I Q I S अब तैयारी हुई affordable. Life at LBSNAA. Welcome to Study IQ. मेरा नाम है आदेश सिंह। एक बंद कमरा, कमरे में चारों तरफ किताबें ही किताबें, दीवारों पर लगे दुनिया भर के नक्शे और टेबल पर किताब में घुसी हुई चेयर पर बैठी एक लड़की दुनियादारी से दूर सिर्फ आंखों में एक सपने को संजो रही है, सपना labasna जाने का। <laughs> आप लोग सोच रहे होंगे कि ये labasna क्या है और ये लड़की इतने ध्यान से आखिर क्या पढ़ रही है। तो बता दें कि ये लड़की ias academy यानी labasna जाने का सपना देख रही है, जिसके लिए वो upsc की तैयारी कर रही है। दोस्तों, upsc CSE जिसे देश की सबसे मुश्किल एग्जाम में से एक माना जाता है, एक ऐसी परीक्षा जिसमें बैठने की कोशिश करने वाला हर एस्पिरेंट अपने आप में बहुत ही मेहनती और लीक से हटकर कुछ अलग कर दिखाने का जज्बा रखता हो। ये वो एग्जाम है जिसे क्लियर करने के बाद एस्पिरेंट्स अपनी मंजिल के करीब पहुंच जाते हैं। हर एस्पिरेंट का यह ख्वाब होता है कि वो ट्रेनिंग के लिए Lal Bahadur Shastri National Academy of Administration यानी labasna जाए। दोस्तों, अपने इसी सपने को साकार करने के लिए एस्पिरेंट्स जी जान से दिन रात एक कर मेहनत करते हैं, सिविल सर्विस का एग्जाम क्लियर करते हैं ताकि कहीं जाकर उन्हें labasna में ट्रेनिंग का मौका मिले। आज की इस वीडियो में हम labasna के बारे में जानेंगे, साथ ही जानेंगे कि कैसे labasna एक ias ऑफिसर को तैयार करता है और वहां पर भावी ias की ट्रेनिंग दी जाती है, उन्हें क्या-क्या सुविधाएं दी जाती हैं। लेकिन इससे पहले जानते हैं कि आखिर इसकी शुरुआत कैसे हुई। History of labasna. पहाड़ों की रानी मसूरी की खूबसूरत वादियां और वहां की मनमोहक हवाओं से हर कोई वाकिफ है। वादियों में बहने वाली हवा में जो जाता है वहीं का होकर रह जाता है। इन्हीं खूबसूरत वादियों के बीच बसा है labasna, जहां पर जाना हर upsc उम्मीदवार का एक सपना होता है। labasna का गठन 15 अप्रैल 1958 को तत्कालीन केंद्रीय गृह मंत्री पंडित गोविंद वल्लभ पंत ने किया था। 15 अप्रैल 1958 को पंत ने लोकसभा में घोषणा की कि सरकार एक राष्ट्रीय प्रशासन अकेडमी स्थापित करेगी, जहां सभी नए सिविल सेवा भर्ती ट्रेनिंग कर सकेंगे। इसके बाद साल उन्नीस सौ उनसठ में गृह मंत्रालय ने दिल्ली में स्थित ias प्रशिक्षण स्कूल और शिमला में स्थित ias स्टाफ कॉलेज को मिलाकर मसूरी के चालविल एस्टेट में एक राष्ट्रीय स्तर की प्रशासन अकादमी बनाने का फैसला किया। अकेडमी का नाम दो बार बदला गया है। पहले अक्टूबर 1972 में इसका नाम बदलकर लाल बहादुर शास्त्री प्रशासन अकादमी कर दिया गया और जुलाई 1973 में इसमें राष्ट्रीय शब्द जोड़ दिया गया। अकादमी को अब वर्तमान नाम लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासन अकादमी यानी labasna के रूप में जाना जाता है।
labsna लोक प्रशासन और सार्वजनिक नीति के लिए एक सिविल सेवा संस्थान है। अकादमी का सबसे पहला काम ias कैडर के सरकारी कर्मचारियों को पढ़ाना और group A central civil services का फाउंडेशन कोर्स कराना है। ias ट्रेनी ऑफिसर्स अपना प्रशिक्षण पूरा करने के बाद दिल्ली के जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से लोक प्रशासन में एमए प्राप्त करते हैं। बता दें कि 1985 में LBSNAA ministry of personnel, public grievances and pensions के तहत काम करता है। दोस्तों, ये तो हुई labsna की बेसिक जानकारी। आइए जानते हैं upsc पास करने के बाद एक एस्पिरेंट कैसे एक ऑफिसर बनने की राह यहां से शुरू करता है। labsna ट्रेनिंग शेड्यूल। अकादमी में ट्रेनिंग की शुरुआत लगभग तीन महीने के फाउंडेशन कोर्स से होती है, जिसमें ias अफसर के लिए सिलेक्टेड कैंडिडेट्स के अलावा आईपीएस, आईएफएस और आईआरएस के लिए चुने गए अधिकारी भी शामिल होते हैं। इस कोर्स में बेसिक एडमिनिस्ट्रेटिव स्किल सिखाए जाते हैं, जिन्हें जानना हर सिविल सेवा अधिकारी के लिए जरूरी होता है। labsna पहुंचने पर एकेडमी का गेट खुलते ही आपके सामने देश के दूसरे प्रधानमंत्री रहे लाल बहादुर शास्त्री जी की मूर्ति के दर्शन होंगे। साथ ही एक दीवार पर एकेडमी का आदर्श वाक्य शीलम परम भूषणम से सामना होगा। इसका मतलब है आपका चरित्र ही आपका सबसे बड़ा गुण है। इसके तुरंत बाद ias का आदर्श वाक्य लिखा है, योग कर्म सु कौशलम। गीता के इस सूत्र का मतलब है एक्शन में एक्सेलेंस ही योग है। अंदर जाने पर labsna का ध्येय वाक्य लिखा मिलेगा। शायद यही लोक सेवक का उद्देश्य होना चाहिए, जो है पिछड़े और वंचित व्यक्ति की सेवा। labsna का एकेडमी सॉन्ग एक बंगाली सॉन्ग है, जिसे प्रख्यात बंगाली संगीतकार, गीतकार और गायक अतुल प्रसाद सेन ने कंपोज किया है। वे एक सफल वकील, परोपकारी, सामाजिक कार्यकर्ता, शिक्षाविद और साहित्यकार थे। इस सॉन्ग को राजेश्वर प्रसाद के कार्यकाल के दौरान एकेडमी द्वारा अपनाया गया था, जो 11 मई 1973 से 11 अप्रैल 1977 तक एकेडमी के निदेशक थे। बात करें अगर फाउंडेशन कोर्स की, तो यहां दिन की शुरुआत सुबह छह बजे से ही हो जाती है। सुबह सुबह ही सभी अधिकारियों को पीटी के लिए एक ग्राउंड में इकट्ठा होना पड़ता है और उसका रिपोर्टिंग टाइम सुबह पांच बजकर पचपन मिनट होता है। पीटी के उस्ताद पीटी टाइम को लेकर बहुत ही सख्त होते हैं। पीटी के लिए अगर आप लेट होते हैं तो आपको ग्राउंड के एक्स्ट्रा चक्कर लगाने पड़ते हैं। दोस्तों, ग्राउंड में आने से पहले भी बहुत नियम होते हैं। ग्राउंड में आने से पहले आपको प्रेजेंटेबल लगना पड़ता है। एकेडमी में ट्रेनिंग ऑफिसर्स को केवल फॉर्मल ड्रेस पहनने की ही अनुमति दी जाती है। यहां तक कि मेस में खाने के लिए भी ड्रेस कोड निर्धारित किया गया है। क्लासरूम के ड्रेस कोड में मेल ऑफिसर्स को क्लीन शेव के साथ, गर्मी के मौसम में नेकटाई के साथ फुल स्लीव शर्ट और पैंट्स पहनना अनिवार्य है और सर्दी के मौसम में नेकटाई के साथ फुल स्लीव शर्ट, जैकेट और पैंट्स पहनना अनिवार्य है।
इसी के साथ साथ लेदर शूज भी अनिवार्य हैं। वहीं फीमेल ट्रेनिंग ऑफिसर्स के लिए साड़ी, सलवार कमीज, चूड़ीदार kurta, western business suit, official जूते, सैंडल के साथ पहनना अनिवार्य है। दोस्तों, सभी ऑफिसर्स को मेस में खाना खाते समय भी इसी ड्रेस कोड का पालन करना होता है। इसके अलावा अपने रूम के बाहर कोई भी ऑफिसर बाथरूम स्लिपर या सैंडल पहनकर नहीं घूम सकता। ऐसा करने पर दंड का भुगतान करना पड़ता है। यानी कहने का मतलब यह है कि एक ऑफिसर को किसी भी वक्त, चाहे वो सुबह के छह बज रहे हों, ऑफिसर ही दिखना चाहिए। पीटी के बाद आप सात बजे तक कमरे में आते हैं। ठंड को भूलकर आपको साढ़े आठ बजे तक किसी भी हाल में मेस तक नाश्ते के लिए पहुँचना होता है और किसी भी हाल में नौ बजे तक आपको क्लास में पहुँचना होता है। और अगर आप क्लास में पहुँचने में लेट हो जाते हैं तो अगले दिन आपको पीटी में एक्स्ट्रा राउंड कराकर सजा भुगतनी पड़ती है। नौ से पाँच बजे तक आपकी लगातार क्लास होती है। इस दौरान लगभग छह से सात क्लास होती है। हर क्लास पचपन मिनट की होती है। यदि कल्चरल एक्टिविटी होती हैं तो उन्हें रात के खाने के समय से पहले डिसाइड किया जाता है, जो कि रात आठ बजे होता है। रात के खाने के बाद ट्रेनीज एक दूसरे के साथ चर्चा करने, अपने लेक्चर के रिवीजन करने और अगले दिन की तैयारी करने के लिए आजाद होते हैं। labsna में अपनी ट्रेनिंग के दौरान भावी ias अफसर भारतीय संविधान, सार्वजनिक नीति, शासन, प्रशासनिक कानून और प्रबंधन जैसे विषयों पर विभिन्न सेमिनार और कार्यशालाओं में भाग लेते हैं। वे सार्वजनिक मामलों के प्रबंधन में व्यावहारिक अनुभव हासिल करने के लिए क्षेत्र यात्राओं, समूह चर्चाओं, केस स्टडीज और सिमुलेशन में भी भाग लेते हैं। ट्रेनिंग के दौरान एकेडमी के अंदर कुछ खास एक्टिविटीज कराई जाती हैं, जिसमें मेंटल और फिजिकल मजबूती मिलती है, जैसे singing, dancing, debating, theatre, DJ night. List बहुत लंबी है। वीकेंड पर ट्रैकिंग के लिए जाना होता है। ट्रैक नए दोस्त बनाने के लिए एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है, जहाँ पर आपको अपने माइंड को फ्रेश करने का मौका मिलता है। एक महीने के कोर्स के बाद ट्रेनीज को अलग-अलग ग्रुप में बांटा जाता है और एक हफ्ते के लिए हिमालयन ट्रैक पर भेजा जाता है। ये हर ट्रेनी के लिए जरूरी होती है। खराब मौसम, अपर्याप्त आवास, सीमित भोजन आदि जैसी कठोर परिस्थितियों में सर्वाइव करने की स्किल डेवलप करना इसका गोल होता है। इसके अलावा सभी अफसरों के लिए इंडिया डे का आयोजन किया जाता है, जिसमें सभी को अपने-अपने राज्य की संस्कृति का प्रदर्शन करना होता है। इसमें सिविल सेवा अधिकारी पहनावे, लोक नृत्य या फिर खाने के जरिए देश की विविधता में एकता दिखाते हैं। सबसे खास एक्टिविटी है विलेज विजिट।
इस दौरान अफसरों को देश के किसी सुदूर पिछड़े गाँव में जाकर सात दिन रहना होता है। वहाँ पर ट्रेनी को मौका मिलता है कि वो गाँव के लोगों के अनुभव और उनकी समस्याओं को महसूस कर सकें। गाँव में स्कूल, अस्पताल, पंचायत, राशन की दुकान सबके काम करने के सिस्टम को गहराई से समझ सके। इस विजिट का उद्देश्य गाँव की ज़िंदगी के हर पहलू को बारीकी से समझना होता है। ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि उन्हें प्रत्यक्ष जानकारी दी जा सके। ये आगे चलकर उनके करियर में काफ़ी मदद करती है। तीन महीने का फाउंडेशन कोर्स खत्म होने के बाद आईएएस को छोड़कर बाकी अन्य सिविल सर्विसेज़ के कैंडिडेट्स अपने आगे की ट्रेनिंग के लिए अपनी अपनी एकेडमी में चले जाते हैं। जैसे कि भारतीय विदेश सेवा के अधिकारियों के लिए नई दिल्ली में सुषमा स्वराज विदेश सेवा संस्थान, भारतीय पुलिस सेवा के अधिकारियों के लिए हैदराबाद में सरदार वल्लभ भाई पटेल राष्ट्रीय पुलिस एकेडमी, भारतीय वन सेवा के अधिकारियों के लिए देहरादून में इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वन अकादमी और भारतीय राजस्व सेवा के लिए फरीदाबाद में राष्ट्रीय सीमा शुल्क अप्रत्यक्ष कर और नारकोटिक्स अकादमी खोली गई है। labsna में सिर्फ़ ट्रेनी आईएएस ऑफिसर्स रह जाते हैं। इसके बाद आईएएस की प्रोफेशनल ट्रेनिंग शुरू होती है। इसमें एडमिनिस्ट्रेशन और गवर्नेंस के हर सेक्टर पर मॉड्यूल होते हैं। इस दौरान education, health, energy, agriculture, industry, rural development, Panchayati Raj, urban development, social sector, one, कानून व्यवस्था, महिला एवं बाल विकास, ट्राइबल डेवलपमेंट जैसे सेक्टर्स पर देश के जाने माने एक्सपर्ट और सीनियर ब्यूरोक्रेट क्लास लेने आते हैं। ट्रेनिंग के दौरान उस प्रदेश की भाषा भी सिखाई जाती है जो ज़िंदगी भर की सर्विस के लिए अलॉट किया गया है। जैसे अगर उत्तर प्रदेश के एक निवासी अफसर को तमिलनाडु कैडर अलॉट हुआ है तो उसे एकेडमी में बाकी विषयों के साथ तमिल भाषा सिखाई जाती है। इसी तरह अगर किसी कर्नाटक के अफसर को असम मिला है तो उसके लिए असमिया भाषा सीखना अनिवार्य है। ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि एक डीएम के पास सैकड़ों लोग अपनी समस्याएँ लेकर आते हैं। उनसे उन्हीं की भाषा में बात किए बिना न तो आप उनकी दिक्कतें सुलझा सकते हैं और ना ही आप उनका भरोसा जीत सकते हैं। प्रोफेशनल ट्रेनिंग का एक बेहद अनूठा और दिलचस्प हिस्सा है विंटर स्टडी टूर। ये भारत दर्शन के नाम से ज़्यादा मशहूर है। दो महीने की विंटर स्टडी टूर के बाद फिर से एकेडमी में पढ़ाई होती है। प्रोफेशनल ट्रेनिंग की पढ़ाई के बाद एग्ज़ाम होता है। एक साल की एकेडमिक ट्रेनिंग और फिर एक साल की फ़ील्ड ट्रेनिंग पूरी करने के बाद जेएनयू की तरफ़ से पब्लिक मैनेजमेंट में मास्टर्स की डिग्री दी जाती है। इसके बाद ऑफिसर्स निकल पड़ते हैं एक साल की ऑन जॉब प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के लिए, एक नए राज्य की ओर, जहाँ आप ज़िंदगी में शायद पहली बार जा रहे होते हैं। इसी राज्य में आपको अपनी ज़िंदगी के ज़्यादातर साल बिताने होते हैं। दोस्तों, ये पोस्ट दूर से जितना आकर्षक और ताकतवर दिखता है, करीब से ये उतना ही मुश्किल और चुनौतियों से भरपूर है।
अकेडमी ने 2007 में भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारियों के लिए मिड करियर ट्रेनिंग प्रोग्राम भी आयोजित करना शुरू किया। अकेडमी शासन और लोक प्रशासन के विभिन्न पहलुओं में कई शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग प्रोग्राम भी आयोजित करती है। अकेडमी को कई रिसर्च सेंटर्स द्वारा शासन और लोक प्रशासन के क्षेत्रों में रिसर्च में सहायता प्रदान की जाती है। उनमें से कुछ को स्वायत्त दर्जा प्राप्त है। अकादमी का सबसे महत्वपूर्ण रिसर्च सेंटर एक कार्यकारी निदेशक की अध्यक्षता में नेशनल एडमिनिस्ट्रेटिव रिसर्च इंस्टीट्यूट है। अकेडमी में disaster management centre, centre for rural studies, gender centre और रूरल क्रेडिट सेंटर भी हैं। दोस्तों, यहाँ आपने समझा कि एक ट्रेनी labsna में कैसे अपनी दिनचर्या को पूरा करता है। आइए जानते हैं labsna में कौन-कौन सी सुविधाएँ मिलती हैं। फैसिलिटीज एट labsna. अकेडमी में ओटी को ट्रेनिंग के दौरान कई तरह की सुविधाएँ भी दी जाती हैं। वहाँ पर स्पेशियस और well equipped lecture halls, library, conference halls, auditorium, mess, living accommodation, sports complex, medical facilities, computer lab, internet facilities के साथ बैंक और पोस्ट ऑफिस की सुविधा भी मौजूद है। एक सौ नवासी एकड़ में फैले इस अकादमी में छह प्रमुख परिसर हैं। चालविल में मुख्य अकादमी परिसर, इंदिरा भवन परिसर, Glenmire estate, happy valley परिसर, पोलो ग्राउंड और मॉनेस्ट्री एस्टेट। साल उन्नीस सौ चौरासी में तत्कालीन चालविल परिसर की मुख्य इमारत आग में नष्ट हो गई थी। हालाँकि अकादमी के मुख्य परिसर के अंदर कुछ इमारतों में अभी भी इसकी पुरानी आर्किटेक्चर देखी जा सकती है। साल उन्नीस सौ इक्यानवे में एक भूकंप में महिलाओं का जीबी पंत ब्लॉक क्षतिग्रस्त हो गया था और इन दो स्थलों पर दो नई इमारतें अर्थात ध्रुवशिला और कालिंदी गेस्ट हाउस को बनाया गया। labsna में ओटी को शिक्षण से संबंधित सभी तरह की सुविधाएँ दी जाती हैं। अकेडमी में चार मुख्य भवन हैं: कर्मशिला, ध्रुवशिला, ज्ञानशिला और आधारशिला। कर्मशिला में lecture hall, officers mess, library और ऑफिसर्स लाउंज भी हैं। फैकल्टी ऑफिसेज और एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसेज ध्रुवशिला और ज्ञानशिला में स्थित हैं। ज्ञानशिला में कुछ क्लासेस भी हैं। आधारशिला में एक कंप्यूटर लैब और कुछ क्लासरूम भी हैं। शॉर्ट टर्म कोर्स और सेमिनार्स के लिए एकेडमी के पास मेन कैंपस के पास ही इंदिरा भवन कॉम्प्लेक्स है, जो मेन कैंपस से एक किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। दोस्तों, एकेडमी अपने सभी ट्रेनीज और कोर्स पार्टिसिपेंट्स को रहने की सुविधा प्रदान करती है। न्यू रिक्रूट्स के लिए यहाँ पर गंगा, कावेरी और नर्मदा नामक तीन हॉस्टल हैं। labsna के सभी हॉस्टल के कमरों में सेंट्रल हीटिंग, टेलीविजन और टेलीफोन्स दिए जाते हैं।
Mid career training programme participants को सिल्वरवुड, हैप्पी वैली, महानदी और वैली व्यू एग्जीक्यूटिव हॉस्टल्स में रखा जाता है। सभी हॉस्टल्स में common lounges, audio visual equipment, modern laundromats और कॉमन रिक्रिएशनल एरियाज हैं। विजिटिंग फैकल्टी को कालिंदी गेस्ट हाउस में रखा जाता है। एकेडमी के पास ब्रह्मपुत्र आवास बिल्डिंग में फेलोज और एडजंक्ट फैकल्टी के लिए स्टूडियो अपार्टमेंट भी हैं। labasna में स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स की सुविधा दी गई है, जहां पर ट्रेनी को एकेडमी में athletics, football, cricket, tennis, badminton, squash, volleyball, basketball, yoga, table tennis, billiard सहित दूसरे खेलों की सुविधाएं भी हैं। इसमें वेट ट्रेनिंग और एरोबिक फिटनेस इक्विपमेंट से संपन्न एक मॉडर्न जिम्नेजियम है। इसके साथ ही यहां रेसकोर्स और पोलो ग्राउंड भी मौजूद है, जिसे 1904 में एक पहाड़ी से काटकर बनाया गया था। एकेडमी ही घोड़ों के अपने अस्तबल का रखरखाव करती है। इसके अलावा self defence, shooting, rock climbing, archery आदि की भी ट्रेनिंग दी जाती है। एकेडमी में ओटी के खाने पीने का भी पूरी तरह से ख्याल रखा जाता है। यहाँ की ऑफिसर्स मेस एकेडमी के भीतर की एक सम्मानित संस्थान है। प्रोबेशनर्स द्वारा संचालित ये स्थान प्रोबेशनर्स के बीच सार्वभौमिक भाईचारे और बंधुत्व की भावना को बढ़ावा देने का प्रयास करता है। ये फॉर्मल और इनफॉर्मल गेट टुगेदर फंक्शंस की जिम्मेदारी लेता है। इसके अलावा labasna की सभी सुविधाओं में डिफरेंटली एबल्ड पीपल का ध्यान रखा गया है। डिफरेंटली एबल्ड कैटेगरी के ओटी द्वारा उपयोग के लिए एकेडमी की हर बिल्डिंग में एक्सेस रैंप बनाई गई है और साथ ही बिल्डिंग में ब्रेल कोडेड लिफ्ट लगी हुई है। एकेडमी दिन प्रतिदिन की गतिविधियों में मदद के लिए आवश्यकता के आधार पर डिफरेंटली एबल्ड ट्रेनीज को एक सहायक भी प्रदान करती है। इसके अलावा सभी डिफरेंटली एबल्ड ट्रेनीज को हैप्पी वैली हॉस्टल में लाइब्रेरी, अधिकारी मेस और क्लासेस तक आसान पहुंच के साथ रहने का आवास दिया जाता है। इन सब के इतर labasna में ऑफिसर्स की सुविधा के लिए एक सुवेनियर शॉप मौजूद है। यहाँ ट्रेनिंग के दौरान होने वाली फिजिकल एक्टिविटी के लिए सभी सामान उपलब्ध हैं, जैसे कि riding helmet, track suit, academy sweater इत्यादि। इसके साथ साथ स्टेशनरी और ऑफिसर्स की जरूरत के अन्य सभी सामान भी उपलब्ध हैं। इस शॉप में मिलने वाले हर सामान पर एकेडमी का प्रसिद्ध लोगो लगा होता है। कंक्लूजन। तो दोस्तों, ये था labasna, जो ओटी के जीवन को रोमांच और मस्ती से भर देता है। ये एकेडमी एक ias प्रोबेशनर को एक पॉलिश्ड एडमिनिस्ट्रेटर के रूप में ढालता है और उन्हें एक ias अधिकारी के रूप में काम करने के लिए आवश्यक कौशल से लैस करता है।
labsna प्रत्येक UPSC CSE एस्पिरेंट के लिए एक सपना है। वो वहां पहुंचने के लिए बहुत मेहनत करते हैं। जाते जाते आपको एक आश्चर्यजनक तथ्य बता दें, जिसके बारे में अधिकांश लोगों को नहीं पता कि labsna में न केवल भारतीय सिविल सर्वेंट्स बल्कि बांग्लादेश, भूटान, मालदीव्स और म्यांमार के कुछ सिलेक्टेड सिविल सर्वेंट्स की भी ट्रेनिंग होती है। ये सभी अंतर्राष्ट्रीय सिविल सेवक अपने भारतीय समकक्षों के साथ पहले तीन महीने के फाउंडेशन कोर्स प्रशिक्षण में भाग लेते हैं। दोस्तों, labsna का ये सफर आपको कैसा लगा और क्या आपका भी ड्रीम यहां पहुंचने का है? हमारे साथ कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें। study iq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।